हेलो गाइस, मैं तारा कुशवाहा। आज हम बनाएँगे लौकी की ग्रेवी वाली बहुत ही बढ़िया और चटपटी सब्जी। वैसे तो लौकी की सब्जी काफ़ी सादी और सिंपल होती है, इस वजह से काफ़ी लोगों को पसंद नहीं आती है, लेकिन जिस तरीके से हम बनाने वाले हैं ना, इस तरीके से लौकी बहुत ही बढ़िया बन करके तैयार होगी। जिन्हें लौकी नहीं पसंद है वो भी बहुत ही बढ़िया खाना पसंद करेंगे इसे। तो जैसे मैंने बनाया है, आप इस वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा और फिर इस तरीके से सब्जी बना करके ट्राई ज़रूर कीजिएगा। इसके लिए हमें चाहिए लौकी। एक पतली सी लौकी मेरे पास थी 400 ग्राम की, तो इसको मैंने जो है ना छिलका उतार करके और पतले पतले पीस में कट कर लिया है। सॉफ्ट वाली लौकी लीजिएगा, बहुत ज़्यादा हार्ड बीज जिनके हों वो लौकी मत लीजिएगा। उसके बाद हमें लौकी को करना है डीप फ्राई। तो उसके लिए एक कढ़ाई रखा है मैंने, इसमें एक बड़ा चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल के गर्म होने के बाद इसमें हम लौकी डाल देंगे। तो आप जो है ना इस तरीके से आराम से सारे जो है लौकी के जितने भी पीसेस हैं उन्हें डाल दीजिए। आप इसे मीडियम फ्लेम पे भी कर सकते हैं या फिर लो फ्लेम पे भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे मीडियम फ्लेम पे जो है ना लौकी को डीप फ्राई कर रही हूँ। कुछ सेकंड के लिए छोड़ेंगे और उसके बाद जो है फिर इसे पलट पलट करके फ्राई कर लेंगे। फ्राई कर लेने से लौकी का जूस जो है ना वो निकल जाता है, जो लौकी की स्मेल होती है ना वो निकल जाती है, जिसकी वजह से जब हम इस तरीके से फ्राई करके और फिर सब्जी बनाएँगे ना बहुत टेस्टी बन करके तैयार होती है। लौकी को डीप फ्राई करने में हमें आठ से दस मिनट का जो है ना समय लग सकता है, आपको इससे कम या ज़्यादा का समय लग जाएगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि लौकी का जो है ना कलर चेंज हो रहा है, लौकी सॉफ्ट हो रही है, लाइट ब्राउन कलर हो रहा है लौकी का। तो इसे हम पलट करके इस तरीके से फ्राई करेंगे और उसके बाद फिर जो है ना लौकी को हम ऑयल से बाहर निकाल लेंगे। तो कलछी को थोड़ी देर हम रोक करके रखेंगे ताकि हमारे लौकी के साथ ना एक्स्ट्रा ऑयल ना जाए। इसी तरीके से बाकी जो लौकी हैं उनको भी निकालेंगे और फिर हम मसाला तैयार करेंगे, यानी ग्रेवी वगैरह तैयार करेंगे। उसी कढ़ाई में जो है ना ऑयल मैंने थोड़ा सा कम किया है। फिर एक चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा को ना अच्छी तरह से पका लेंगे, बिल्कुल भी जीरा हमारा कच्चा नहीं होना चाहिए। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे लाल मिर्च। तो यहाँ पे लाल मिर्च को मैंने बड़े बड़े टुकड़ों में तोड़ लिया है, फिर ऐड करेंगे। उसके बाद डालेंगे यहाँ पे हम प्याज। प्याज को मैंने दरदरा ग्राइंड किया है, बहुत ज़्यादा जो है ना इसे पेस्ट नहीं बनाया, एकदम दरदरा ग्राइंड किया है। डालेंगे और मिक्स करेंगे। आप चाहें तो प्याज को बारीक चॉप भी कर सकते हैं। मिक्स करते हुए एक से डेढ़ मिनट पका लेंगे। जैसे ही जो है ना प्याज हमारी अच्छे से पक करके तैयार हो जाएगी, फिर हम इसमें ऐड कर देंगे कुछ सूखे मसाले। तो फ्लेम यहाँ पे आप लो रखिएगा ताकि हमारे मसाले जले नहीं। ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, इसी साथ इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप लाल मिर्च पाउडर कम ज़्यादा कर सकते हैं, आप जितना स्पाइसी बनाना चाहते हैं उस हिसाब से। एक चम्मच भर करके हम धनिया पाउडर डाल देंगे।
अब हम मसाले को कुछ सेकंड तक मिक्स करेंगे। मैंने यहाँ पे और कोई भी गरम मसाला वगैरह यूज़ नहीं किया हुआ है। उसके बाद जो है अब इसमें हम डाल देंगे शिमला मिर्च और प्याज। तो यहाँ पे मैंने प्याज को जो है ना एक मीडियम साइज़ की प्याज लिया था, इसको जो है बड़े टुकड़ों में कट करके और फिर जो है अलग अलग पीस कर लिया है। और उसके बाद मैंने शिमला मिर्च लिया हुआ है, आधा शिमला मिर्च मैंने डाला हुआ है सिर्फ फ्लेवर के लिए, बड़े बड़े टुकड़ों में कट किया है शिमला मिर्च को। डालेंगे और मिक्स करेंगे। दो से तीन मिनट तक मसाले के साथ जो है ना प्याज और शिमला मिर्च को अच्छे से पका लेंगे, ताकि जो है ना बढ़िया सा स्वाद आए हमारी सब्जी का। जब भी आप कोई भी सब्जी बनाइए तो मसाले को बढ़िया से पकाइएगा। उसके बाद इसमें डाल देंगे लौकी जो हमने डीप फ्राई करके रखा हुआ था ना उसको। इसके बाद जो है इसको हम दो से तीन मिनट तक बढ़िया से मिक्स करते हुए पकाएंगे। बहुत बढ़िया से मैंने मिक्स कर दिया है। लौकी के ऊपर ना मसाले की जो कोटिंग है वो बहुत बढ़िया से आ गई है, बहुत बढ़िया सा कलर दिख रहा है लौकी का। तो अब हम क्या करेंगे, ढक करके तीन से चार मिनट पका लेंगे ताकि और अच्छे से पक जाए मसाले के साथ हमारी लौकी। फ्लेम आप यहाँ पे लो रखिएगा और बीच में एक दो बार चेक कर लीजिएगा। चार मिनट हो चुके हैं, कैप उठाएंगे और अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले सब्जी को मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे देखिए ढक करके जब हमने रख दिया था ना तो उसे मसाले की खुशबू बाहर नहीं जाती है, अंदर रहती है, जिससे कि सब्जी का स्वाद और अच्छा आता है। तो अब हमने इसको मिक्स कर दिया है। उसके बाद इसमें हम डाल देते हैं टमाटर। टमाटर मैंने यहाँ पे बड़े-बड़े पीस में जो है ना कट किया हुआ है। टमाटर को डालेंगे और मिक्स करेंगे, लगभग एक से डेढ़ मिनट तक पकाएंगे। सिर्फ इतना पकाना है कि टमाटर का जूस निकल जाए, टमाटर को बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे। टमाटर का जब कच्चापन थोड़ा सा रहेगा ना सब्जी में तो बहुत बढ़िया स्वाद आएगा खाते समय, जब आपके मुंह में जाएगा तब। तो यहाँ पे देखिए बढ़िया सा मिक्स हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसमें डाल देंगे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट सामग्री जो कि सब्जी को बहुत ही टेस्टी और लाजवाब बनाने वाली है। तो यहाँ पे मैंने लिया हुआ है दही। दही मैंने डेढ़ सौ ग्राम लिया हुआ है। ये दही जो है ना, ना बहुत ज़्यादा खट्टी है और ना ही बहुत ज़्यादा मीठी, मीडियम दही है, ये घर की दही है। ऐड करेंगे और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। लौकी जो है ना मीठापन होता है लौकी के अंदर, तो इस वजह से जब हम दही डाल करके सब्जी बनाते हैं ना तो बहुत टेस्टी बन करके तैयार होती है। खट्टा सा जो फ्लेवर आता है ना हल्का सा, वो बहुत बढ़िया लगता है। तो मैंने यहाँ पे टमाटर भी यूज़ किया है और दही भी यूज़ किया है, जिससे कि सब्जी बहुत ही बढ़िया बनेगी। उसके बाद डालने वाली हूँ मैं यहाँ पे दो चम्मच बेसन। ये बेसन जो है ना भूंजा हुआ है, आप कच्चा बेसन मत यूज़ करिएगा, बेसन को भूंज करके यूज़ करिएगा। बेसन डालने के बाद फिर हम इसे मिक्स करेंगे। बेसन डालने से बहुत ही बढ़िया सा स्वाद आ जाएगा, क्योंकि दही हमने यूज़ किया है और दही के साथ जब बेसन डालते हैं ना तो बढ़िया सा स्वाद आता है। इसको मैंने दो से तीन मिनट तक ना बढ़िया से मिक्स कर लिया है, जो कि आप देख पा रहे होंगे बहुत बढ़िया से मिक्स हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे पानी। जिस बाउल से मैंने दही डाला था ना उसी बाउल से एक कप मैंने पानी डाल दिया है।
उसके बाद इसमें हम डालेंगे नमक। तो मैं यहाँ पे एक चम्मच नमक यूज़ कर रही हूँ। दही डालते हैं जब हम ना तो नमक थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। आप अपने स्वाद के अनुसार जितना आपको ज़रूरत हो उतना नमक का यूज़ करिएगा। मिक्स कर दिया है और अब क्या करेंगे, फ्लेम को जो है ना मीडियम रखिएगा और कैप लगा करके तीन से चार मिनट पकने के लिए छोड़ दीजिएगा। जब आपने दही डाला था ना उस समय आप फ्लेम लो रखिएगा। तो यहाँ पे देखिए चार मिनट हो चुके हैं, अच्छे से हमारी सब्जी जो है ना पक करके तैयार हो गई है, दिख रही है, बहुत ही प्यारा सा कलर इसका दिख रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले फ्लेम ऑफ कर देंगे। उसके बाद जो है ना आप चेक कर लीजिएगा कि आपकी सब्जी पक गई है कि नहीं। तो यहाँ पे मेरी सब्जी पक करके तैयार हो चुकी है। इसे मैं गर्मा गर्म सर्व करने वाली हूँ। आप चाहो तो थोड़ी देर जो है सेट होने के लिए भी रख सकते हो, लेकिन इस सब्जी को ना गर्मा गर्म ही सर्व करेंगे, बहुत टेस्टी लगेगी गर्मा गर्म खाने में। इसे मैं बाउल में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। गाइस आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही नई नई चटपटी रेसिपी आपको मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। Bye guys.